सेंट्री अब मानतें की यह रूम है उपर से छत में छेद कर दिये और एक जो एकसिस लगा दिये ठीक है? क्या लगा दिये? और इसको घौमा दिये ऐसे तो जब ये रूम घौम जाएगा क्या होगा? सर्कoiseर मोसन होगा या नहीं होगा? हाँ? ठीक है सर्क네요 मोसन में ये रूम है इसके अंदर हम लोग है, आप भी है ना, ठीक है, तो जब यह rotate होगा, तो जो भी लोग axis को छोड़ के बाहर दूसरे जगह, जैसे मैं यहाँ हूँ, तो हम ऐसे होंगे, उधर वाले लोग ऐसे होंगे, आप पीछे वाले, ऐसा क्यों होता है, ऐसा इसलिए होता है, क्योंकि ज जर्कुलर मोशन में एक एक्सलेरेशन है, टूर्ड सेंटर होता है या नहीं होता, तो अगर यह रोम रहा है, मत्रूम में भी एक है, टूर्ड सेंटर एक्सलेरेशन, और जिस फ्रेम में एक्सलेरेशन हो, वो फ्रेम कौन सा फ्रेम कहला था, इनर्सियल, नॉन इनर्सियल, इनर्सियल नॉन इनर्सियल जिसमें एक्सलरेशन हो वो नॉन इनर्सियल और जहां नॉन इनर्सियल होता है वहाँ स्टूडो फोर्स आते है तो यहाँ पर भी स्टूडो फोर्स आता है जिसके वज़े से मालीजे मैं इधर हूँ तो मेरा tendency होगा बाहर के तरफ जाने का हर किसी का tendency होगा बाहर के तरफ जाने का ठीक है हर किसी का tendency किदर के तरफ जाने का होगा बाहर के तरफ उसी force को कहते है century-fugal force आपने अक्सर सुने होंगे अर्थ का नाम सुने अर्थ का देखें हैं कभी बड़ा सा होता है ठीक है आप लोगों ने वो पढ़ते होंगे कि किसी भी object का जो weight है वो equator पे सबसे कम होता है अब pole पे सबसे ज़्यादा होता है क्या कभी ऐसा सुने जूट मत बोलिए जूट नहीं होंगे तो सुने नहीं है पढ़े हैं ठीक है अर्थ के equator पे किसी भी चीजों का weight कम होता है पोल पे सबसे ज़्यादा होता है ऐसा इसलिए होता है क्योंकि अर्थ भी घुमता है अपने axis के about घुमता है या नहीं घुमता अगर नहीं घुमता तो दिन और रात नहीं होते दिन और रात होते हैं मतलब Earth rotate हो रहा है अपने axis के about तो Earth एक non-inertial frame है पहले भी आपको बताये थे हमने बताये थे क्या Earth कौन सा frame है तो जो भी object Earth surface पे है वो सबके सब object एक rotation के वज़े से एक centrifugal मतलब pseudo force फील करता है वो pseudo force जो है वो हम उसको कहते हैं centrifugal force और उसकी value हमेशा M omega square r के बराबर हो क्योंकि pseudo force का magnitude क्या होता है mass of object into acceleration of frame होता है न तो जो frame का acceleration है वो कितना omega square r centripetal force circular motion में acceleration अंदर के तरब कितना होता है omega square r तो mass into omega square r कितना हो जागा M omega square r तो जो centrifugal force होगा उसकी magnitude कितनी होगी M omega square r और centripetal का भी magnitude कितना हो रहा है था M omega square r मतलब दोनों की magnitude अपस में दोनों की magnitude equal होती है बराबर है और कितनी होती है M omega square r या फिर M v square by r दोनों कह सकते है M v square by r और M omega square r बराबर है दोनों में फर्क बस इतना है centripetal किदर रहता है किदर रहता है और centrifugal किदर रहेगा away from away from away from center बराबर है तो जो centrifugal force है वो एक type का pseudo force है यह होता है away from center यह सिर्फ non-inertial frame में लगता है इसकी magnitude M omega square by r या फिर M v square by r होता है अब देखिए फोड़ा सा उस पे conceptual discussion कर लेते है मन्तें के रहे इसके बाट with angular speed omega यहाँ एक object है रखा हुआ तो यह object इस circle में घुमेगा आया ना इस circle के radius यह होंगे यह object अगर इसमें रखा हुआ है और इसकी angular speed omega है तो इसकी भी angular speed कितनी होगी omega हाँ या ना अच्छा यह object frame non inner frame है इस पे pseudo force लगेगा या नहीं लगेगा किदर के तरफ और उसको हमने क्या बोले कौन सा force tree sentry और इसकी magnitude कितनी या फिर mv square बार m omega square आर या फिर mv square बार इसका direction हमेशा किदर रहेगा away from center किदर रहेगा away from center बराबर है अब हमने पढ़े हैं कि कोई भी जो circular motion है उसमें दो acceleration हो सकता है एक radial और दूसरा तो अगर ऐसा कोई frame हो जिसका rotation हमेशा बढ़ता जाए मतलब speed उसकी बढ़ती जाए तो speed कब बढ़ेगा कौन सा acceleration होना चाहिए उसमें दोनो non-uniform circular motion में दोनो acceleration होता है बताए थे क्या हमने आपको दोनो acceleration होते हैं radial और अच्छा तो जो frame है और इसमें जो आप उपर इस एक्सलेरेशन तो बहार की तरफ हाया ना और कितना एम इन्टो ओमेगा स्कारार मतलब यह रेडियल बराबर है लेकिन अगर इस frame में यह भी acceleration है तो एक सूड़ो फोर्स और क्रियेट होना चाहिए होना चाहिए नहीं होना चाहिए होना चाहिए ना सूड़ो फोर्स का मतलब क्या होता है imaginary force opposite to the direction of acceleration और वेल्यो उसकी मास इंटो एक्सलेरेशन तो जिस तरह मास इंटो यह एक्सलेरेशन कर दिया और इधर के तरफ लगा दिये उसी तरह मास इंटो यह एक्सलेरेशन भी करना पड़ेगा करना पड़ेगा ना और उसके नीचे लग जाएगा पीछे की तरफ बराबर है हाया ना हमने इसको centrifugal बोले इसके बारे में अभी तक कुछ बात बोले क्या नहीं बोले बराबर है तो अभी तक नहीं बोले इसका मतलब यह है कि जो centrifugal force है ना वो पूरी तरह से сюда भी नहीं है आपकि पूरी तरह से сюда होता तो यह दोनों का भीट होता समझ भारे हैं कहा हमारी बात है दोनों का effect होता क्योंकि यह भी reflex होता तो net resultant pseudo इधर कहीं होता बराबर है, लेकिन हम centrifugal force में बार बार यही कह रहे हैं कि उसकी value M omega square R होती है non inertial frame में रहता है और वो away from the center काम करता है मतलब हम सिर्फ इसी की बात कर रहे हैं इसकी बात करी नहीं रहे हैं, एक बार भी चर्चा नहीं किये लेकिन pseudo force के concept से यह भी होना चाहिए और यह भी होना चाहिए centrifugal force के concept से सिर्फ यह होना चाहिए यह नहीं होना चाहिए इसका मतलब pseudo force और centrifugal force दोनों पूरी तरह से match नहीं करता हम centrifugal force को pseudo force नहीं कहा सकते हम लोग उसको फिर ऐसा कह सकते है it is the pseudo of radial acceleration समझ के क्या बात है टेंजेंशियल का नहीं है किसका है किसका है direction किदर away from away from center direction from center और value इसकी m omega square value कितना तो थोड़ा लिखेंगे अब लिखेंगे centrifugal force लिखेंगे it is a kind of it is a kind of imaginary force in circular motion it is the pseudo of it is the pseudo of pseudo of it is the pseudo of radial acceleration it is the pseudo of radial acceleration हुआ क्या जल्दी जल्दी करें it appears only in non-inertial frame of reference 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 it is always directed away from center it is always directed away from center it is always it is always away from center its magnitude equal to m its magnitude equal to m m omega square r m omega square r or m omega square r or m omega square r niche isko chap dee put a word ye chap dee isko you